और कब से है यह दिक्कात आपको बारा तेरा साल से अभी उमर किती है अच्छा बारत की इस से ही है पहले छोटा था भी बड़ा हो गया है या पहले इतना का इतना इता इता पहले चोटा था अभी इससे कम नहीं हो रहा है करीब चार पात साल हो गाई इस चीज को जा और बाखी कोई दिक्कत कपड़ों में दिखता हो जीव और और पहने बड़े ना वह सब चीज़ें बेसिक हैं अभी पता है अपन क्या करेंगे करेंगे क्या करेंगे इस बारे कुछ जानना है देखो यहां पर ग्लैंट रहता है और यह बाकी सारा फैट वाला पार्ट हम क्या करते हैं छोटे-छोटे से इंसीजन बना देते हैं इधर वह ऊससे हम लाइप सक्षन कर देते हैं मल्लगि जो फैट वाल पार्ट है हो सारा नीकाल देते और जो उसके लावा जो आपके य वाला पारट है एक्सापट वाला से ग्लैंड निकलता है तो इसलिए हुआ कि that ता है बाद में तो दिखना भी बंद हो जाता है निसा पड़ जाता हाँ कुदरत काम करती है कि dust ऑम करती है कि जब भी यह करेंग मैं का हुआ यह पहनना जरूरी है कम से चार से दिक्कत क्या आती है कि वो हमारी क्योंकि यह देखा यह यह स्किन धीली हो यहां से फैट निकल जाएगा तो धीली हो तो धीली होते फिर फिर लटके गया उसी उपर पहनाएंगे तो और लटके गई तो इसे लेटे-डे पहनते लेटे पोजिशन में स्किन एक दूब निकाल सकते यह सुबह जब उठे तो अपने लेटे-लेटे पहन लिया और उसके बाद फिर दिन बार उसको पहने रखा ठीक है ना बढ़िया अच्छा अभी तक ऑपरेशन करके हाटों टेबल पहना देते हैं जानबूच के जिससे की वह चीज मरीज को पता रहें कि यह स उसी साफ से सारा काम हो जाता है ठीक है और कुछ पूछना है नहीं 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 और आप सोते रहोंगे और जब तो अपरेशन खतम होगा उसके बाद हो शाज जाएगा और उसके बाद चाहों